Good morning students, today we will do fill in the blanks. आज हम फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे। हमने कल भी फिल इन द ब्लैंक्स किए थे, पर उसमें प्लस साइन वाले किए थे। कल जो हमने फिल इन द ब्लैंक्स किए थे उसमें कौन सा साइन यूज था? प्लस। प्लस कौन सा होता है? ये। आज कौन सा साइन है? माइनस। इसको सब्ट्रैक्शन भी कहते हैं और माइनस भी कहते हैं। इसमें देखो three ten minus one tens, three tens में से अगर वन टेंस को माइनस कर दो तो क्या आएगा? टू टेंस। मैंने आपको पहले भी बताया था टेंस का मतलब टेन। टेंस में किसकी साउंड आ रही है आपको? टेन की। टू को टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? टू टेन ज़ा twenty. Second one is two tens minus two tens. Two tens में से टू टेंस माइनस कर दो तो क्या हो जाएगा? जीरो। और यहाँ पे किसका मतलब क्या है? टेंस। टेंस का मतलब क्या है? टेन। जीरो की टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? अगर आप जीरो की किसी भी नंबर से, किसी भी डिजिट से मल्टीप्लाई करते हो तो आंसर जीरो ही आता है। क्या है मतलब? अगर हम जीरो की किसी भी नंबर, किसी भी डिजिट से मल्टीप्लाई करते हो तो आंसर क्या आता है? Zero. Next one is five tens minus three tens. Five tens में से थ्री टेंस माइनस कर दो तो क्या आएगा? फाइव में से थ्री माइनस का मतलब क्या होता है? कट कर देना। देखो one two three four five, five में से अगर मैं थ्री कट कर दूं, one two three, three cut कर दे तो कितने बचे मेरे पास? वन और टू, कितने बचे? टू। टेंस का मीन्स क्या होता है? टेन। टू को टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? टू टेन ज़ा twenty. Six tens minus four tens. Minus का मतलब सब्ट्रैक्शन भी होता है। आप इसको इस वे से भी याद रख सकते हो, कट करना होता है। माइनस में क्या करना होता है? कट। सिक्स में से फोर टेंस माइनस कर दो, one two three four five six, six में से फोर माइनस कर दो, वन टू थ्री फोर, तो कितने बचे आपके पास? टू, वन और टू, क्या बचा आपके पास? टू। टू टेंस, टेंस का मतलब क्या होता है? टेन। टू की टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? टू टेन ज़ा ट्वेंटी। नेक्स्ट देखो, मैंने ऐसे कल आपको प्लस वाले कराए थे, आज हम माइनस वाले करेंगे। सबसे पहले ऊपर क्या लिख लो? वंस टेंस, वंस टेंस। मैंने आपको पहले ही बताया था वंस को वंस में से माइनस करते हैं, टेंस को टेंस में से माइनस करते हैं। तो अब यहाँ देखो, वंस को वंस में से माइनस करो, ये वंस भी जीरो है, ये वंस भी जीरो है। जीरो को जीरो में से माइनस करेंगे तो क्या आएगा? जीरो। टेंस को टेंस में से माइनस करना है, टू में से वन को माइनस करो, क्या है ये? टू। टू में से वन माइनस कर दो तो क्या बचा? वन।
ऐसा मेथड करने से, ये मेथड फॉलो करने से आपकी मिस्टेक नहीं होगी। पहले लिखो वंस, फिर लिखो टेंस, फिर लिखो वंस, फिर टेंस। फिर मैं आपको बता रही हूँ साइन कौन सा है, माइनस का। इसको सब्ट्रैक्शन भी कहते हैं। इसमें क्या किया जाता है, इस डिजिट में से इस डिजिट को माइनस किया जाता है, मतलब कट किया जाता है। अब वंस में से वंस को माइनस करो, वंस में से वंस को माइनस करो, ज़ीरो में से ज़ीरो, ज़ीरो, ज़ीरो में से ज़ीरो माइनस करोगे तो क्या आएगा, ज़ीरो। टेंस को टेंस में से करो, फाइव में से थ्री माइनस करो, one two three four five, five में से थ्री माइनस कर दो, वन टू थ्री माइनस कर दो मीन्स कट कर दो, तो क्या बचा हमारे पास, टू। याद रखो ऐड यानी प्लस, प्लस के सम में हम जोड़ते हैं इनको, लेकिन माइनस के सम में हम इसमें से इसको माइनस करते हैं, मीन्स कट करते हैं। नेक्स्ट वन is, आपको पता है सिक्सटी में से सिक्सटी अगर मैं माइनस करूंगी तो ज़ीरो ही आएगा, लेकिन फिर भी हम इस तरीके से करेंगे ताकि कोई मिस्टेक नहीं हो। ये क्या है वंस और ये क्या है टेंस, ये क्या है वंस और ये क्या है टेंस। वंस में से वंस को माइनस करो तो क्या होगा, जीरो में से जीरो को माइनस करो क्या आएगा, जीरो। टेंस में से टेंस को माइनस कर कर देखो क्या आता है, सिक्स में से सिक्स को माइनस करो क्या आएगा, zero. Next one, ones tens ones tens, ones में से वंस को माइनस करो, जीरो में से जीरो माइनस हुए जीरो। टेंस में से टेंस माइनस करो, फोर में से वन माइनस करो, पहले फिंगर पे फोर लो, one two three four, four में से क्या माइनस करना है, टेंस क्या है वन, वन माइनस करते वन कट हो गया तो क्या बचा one two three, thirty. Next one देखो एट्टी माइनस फिफ्टी, पर हम फिर भी क्या लिखेंगे ऊपर, ones tens ones tens. Ones में से वंस को माइनस करो, जीरो में से जीरो को माइनस करो क्या आएगा, जीरो। एट में से फाइव माइनस करो, पहले फिंगर पे एट लो, one two three four five six seven eight, mind में रखो यहाँ पे एट है, एट में से फाइव माइनस करना है, टेंस में से टेंस माइनस करना है, फाइव माइनस करो, one two three four five, five minus करा क्या बचा, यहाँ पे आया था ना हमारा eight, one two three five तो यहाँ तक आया था, फाइव को माइनस कर दिया, क्या बचा वन टू थ्री।
दोबारा कर कर दिखाती हूँ एट वाला। One two three four five six seven eight. Eight यहाँ पर आता है। एट में से आपको फाइव माइनस करना था। One two three four five means five ये सारा माइनस हो गया। तो क्या बचा आपके पास? वन टू थ्री। क्या बचा? थ्री। बस इन सम को करने से पहले वंस और टेंस इनके ऊपर लिखो, उसके बाद सब्ट्रैक्ट करो तो आपकी मिस्टेक नहीं होगी। और याद रखना टेंस का साउंड आ रही है तो मतलब किससे मल्टीप्लाई करोगे आंसर को? टेन से। किससे मल्टीप्लाई करोगे? टेन से। Thank you.